हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel L W D job में। AIR FORCE SCHOOL शिक्षक भर्ती का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। N T T, P R T, T G T, P G T की पोस्ट की vacancy आई है। परमानेंट vacancy निकाली गई है। साथ में कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जहां कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी vacancy है। सैलरी फोर्टी थाउजेंड आप लोगों को यहां पर दी जाएगी, फीस बिल्कुल नहीं लगेगी। और मेरा मानना है कि जहां पर आवेदन के लिए कोई भी फीस नहीं लग रही है और आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल आप लोगों को अप्लाई करना ही चाहिए। इक्कीस से लेकर पचपन वर्ष तक के कैंडिडेट यहां पर आवेदन कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन देख लेते हैं कहां से जो है जारी किया गया है, कैसे अप्लाई करना है, सारी प्रोसेस जानेंगे। अंत तक वीडियो के बने रहिए। यदि पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस जरूर कर लें, क्योंकि जितने भी गवर्नमेंट प्राइवेट vacancy जारी होती हैं टीचर्स की, तो बिल्कुल आप लोगों को वीडियो के माध्यम से समय पर सूचना दी जाती है। तो यहाँ पर सबसे पहले नेम ऑफ the post है, नंबर ऑफ वैकेंसीज है, पे स्केल है। ठीक है, पे स्केल काफी अच्छा यहाँ पर दिया गया है। रेगुलर बेस पर जो सैलरी रहेगी वो अलग है और कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जिन सब्जेक्ट की vacancy है वो अलग है। तो पीजीटी की vacancy है computer science and physical education teachers की, जिसमें कंप्यूटर की vacancy जो है रेगुलर बेस पर है, फिजिकल एजुकेशन टीचर की कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर है। टीजीटी में ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स ड्राइंग की रेगुलर बेस पर vacancy है, टीजीटी इंग्लिश की कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर है, T G T social science S S T की जो है रेगुलर बेसिस पर vacancy है, यानी परमानेंट vacancy है। एक बार यहाँ पर जो है आपकी एंट्री हो जाती है तो आप रेगुलर बने रहते हैं और काफी अच्छी सैलरी आप लोगों की आप देख सकते हैं यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड से भी अधिक सैलरी रेगुलर टीचर्स की रहेगी। प्राइमरी टीचर्स की जो vacancy है तो रेगुलर बेस पर है और N T T nursery teacher training contract base पर एक vacancy है। तो एनटीटी की सैलरी जो है एटीन थाउजेंड, कॉन्ट्रैक्चुअल जो बेस पर है कैंडिडेट तो उनकी सैलरी थोड़ी सी कम है। बाकी जो रेगुलर बेसिस पर टीचर्स रखे जाएंगे तो काफी अच्छी सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। अब आप देखें कि vacancy जो है कहां से जारी की गई है, तो vacancy आई है AIR FORCE SCHOOL बरेली, यहाँ से vacancy है। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए जो है मैं आप लोगों को बता दूं, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए जो है बीएड मांगते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में सब्जेक्ट में, और टीजीटी के लिए जो है ग्रेजुएशन प्लस बीएड और सीटेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए। जिनके पास एसटेट है, राज्य का टेट है, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। पीआरटी के लिए ट्वेल्थ के साथ में बीटीसी, डीएलएड, डीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं। और प्री प्राइमरी अगर टीचर्स का अगर आपके पास कोई भी डिप्लोमा है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। तो ये मेन वेबसाइट का लिंक है W W W dot A F S Bareilly dot in. तो गूगल पर आप लोगों को ये सर्च करना है। मेन वेबसाइट पर मैं अभी आप लोगों को बता दूंगी कहां से नोटिफिकेशन आपको देखना है।
तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, एलिजिबल कैंडिडेट, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है, are to submit biodata cum application form clearly mentioning address. तो आप लोगों को एड्रेस जो है बहुत ही आ, सफाई से जो है लिखना है, कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। कॉन्टैक्ट नंबर जरूर देना है ताकि आप लोगों को ये रिप्लाई कर सकें। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगा, लगाना है, अपने जो है सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज, यानी कि अपने जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं एजुकेशनल डॉक्यूमेंट, तो उनकी फोटोकॉपी लेनी है, उनके नीचे खुद के साइन करने हैं, तो वो सेल्फ अटेस्टेड हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद आप लोगों को दो तरीके से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, यहाँ पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है prince A F S Bareilly at the rate Gmail dot com. यदि आप भेजना चाहते हैं तो आप लोग अठारह मार्च दो हज़ार चौबीस से पहले पोस्टल एड्रेस दिया है स्कूल का, principal air force school A F S T N Bareilly, post office Bareilly, pin code two four three double zero two. ठीक है, तो दोनों तरीके से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। फीस तो आपकी बिल्कुल भी नहीं लग रही है किसी भी कैंडिडेट की, चाहे वो कोई भी कैटेगरी का हो। Candidate may contact school office staff for queries. अगर कोई भी माइंड में आपके क्वेश्चन है तो आप लोग यहाँ पर फोन नंबर दिए हैं, तो इन पर आप फोन कर सकते हैं। ठीक है, स्कूल मैनेजर का फोन नंबर दिया है, ऑफिस सुपरिटेंडेंट का है एंड क्लर्क का है, तो ये फोन नंबर है। क्वालिफिकेशन दोबारा से आप देख सकते हैं नीचे जो भी क्वालिफिकेशन है, एज मैंने आपको बता दी। तो यहाँ क्वालिफिकेशन आप लोग जिस सब्जेक्ट की vacancy आई है उसका आप देख लें। उस यहाँ पर देखिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की जो है मास्टर डिग्री आपकी सब्जेक्ट में होनी चाहिए और साथ में जो है अब बैचलर ऑफ एजुकेशन डिग्री यानी बी एड मांगा गया है। इक्कीस से लेकर पचास वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और जो women candidate and physically challenge candidate हैं तो उनको पांच साल की यहाँ पर छूट दी जाती है। टी जी टी के लिए जो है यहाँ पर जो है पी जी टी के लिए सीटेट या एसटेट जो है कंपलसरी नहीं है, लेकिन टी जी टी के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो यहाँ नीचे आप लोगों को दिखा देती हूँ, बी एड के साथ में आप लोगों के पास सीटेट या टेट जो है होना चाहिए। लेकिन ये भी इन्होंने जो है डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में है, यानी कि टी जी टी के लिए जो है सीटेट या एसटेट जो है वो कंपलसरी नहीं है, अगर आपके पास है तो अच्छा है। ठीक है, उसके बाद प्राइमरी टीचर्स के लिए तो सबसे पहले आप लोगों को स्कूल की मेन वेबसाइट पर आना है, लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं। दोबारा से बता दूं, फीस कोई भी नहीं ली जा रही है यहाँ पर, तो बिल्कुल जिनका सब्जेक्ट है आवेदन करें। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी vacancy है एंड रेगुलर बेस पर भी vacancy है। तो ये जो है मेन वेबसाइट है, यहाँ पर जो है आप लोगों को ये जो तीन आपको लाइन दिख रही है इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर करियर सेक्शन आपको नजर आएगा, इस पर आप लोगों को जाना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं ये नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, आप लोग इसे अच्छे से पढ़ेंगे और उसके बाद जो है एड्रेस यहाँ से आप लेंगे और सेंड कर देंगे। पोस्ट कर सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं।
तो ऐसी ही vacancy के साथ जुड़े रहिए जिनका सब्जेक्ट नहीं है। आगे की जो vacancy में सब्जेक्ट बिल्कुल आप लोगों के आएंगे। आप सभी की जो है वो job लगना ही जो है मेरा उद्देश्य है। Thank you.